Hello traders, welcome back to channel. So जैसे कि आप जानते हैं, इस चैनल पे हम आपको डेली के टारगेट्स देते हैं XNGUSD और नेचुरल गैस फ्यूचर्स के। तो हमने जो आपको पिछले वर्किंग डे के लिए जो लेवल्स दिए थे, सबसे पहले उनको डिस्कस कर लेते हैं कि क्या रिस्पॉन्स रहा है। हमने एक इंपॉर्टेंट लेवल मार्क किया हुआ था 2.477 का लेवल। हमने डिस्कस किया था कि अगर मार्केट इसको क्रॉस कर जाती है तो हमें बाई साइड का ट्रेड देखने को मिलेगा और अगर मार्केट इससे नीचे गिर जाती है तो हमें सेल साइड का ट्रेड देखने को मिलेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मार्केट नीचे की तरफ गिरी है, यहाँ पे गैप डाउन ओपन हुआ था लेकिन ग्रीन कैंडल बनी, तो यहाँ पे हम ट्रेड प्लान नहीं कर सकते थे, ना ही इस डोजी पे ट्रेड प्लान कर सकते थे। लेकिन इस कैंडल नहीं, जो आप रेड कैंडल देख रहे हैं, इसके ऊपर हमारा जो ट्रेड है वो एक्टिवेट हुआ। इसके बाद मार्केट ने फर्स्ट TARGET हिट किया, सेकंड TARGET हिट किया, उसके बाद मार्केट जो है वापस ऊपर की तरफ चली गई, लेकिन इसी लेवल से मार्केट ने फिर से रेजिस्टेंस फेस किया। यहाँ से मार्केट ने फिर से स्ट्रॉन्ग एक अपसाइड का मूव लिया है। यहाँ पे देखिए मार्केट ट्रैप हो गई थी यहाँ पे काफी घंटों तक, चार घंटों तक मार्केट यहीं पे ट्रैप रही। उसके बाद मार्केट ने स्ट्रॉन्ग अप मूव लिया, लेकिन उतना ही स्ट्रॉन्गली वापस नीचे गिर गई। ठीक है, तो यहाँ के बाद मार्केट ने एक सेल साइड का ट्रेड फिर से एक्टिवेट किया और वापस से हमारा लास्ट TARGET यहाँ पर हिट किया है। ठीक है, तो ये हमारा हमारे यहाँ पे आज हमारा जो लेवल्स है उसका मूवमेंट रहा है। अब हम बात कर लेते हैं एक बारी कि फ्यूचर्स में किस तरह का हमें मूव देखने को मिला है। तो स्विच करेंगे फ्यूचर्स में। देखिए हमने कहा था कि छोटे छोटे से ट्रेड्स प्लान करने होंगे हमें। हमने एक इंपॉर्टेंट लेवल मार्क किया था 211.7 का लेवल। हमने डिस्कस किया था कि अगर इसको ब्रेक कर देती है मार्केट तो हमें बाई साइड का मूव देखने को मिलेगा और अगर नीचे की तरफ गिरती है मार्केट तो हमें सेल साइड का मूव देखने को मिल सकता है। तो ये हमने एक्सटेंड की है लाइन और यहाँ से हम देख सकते हैं कि मार्केट ने इसको ब्रेक करने के बाद अपना फर्स्ट TARGET यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स हिट किया है और उसको काफी बारी देखिए मार्केट ने यहाँ से रेजिस्टेंस भी फेस किया है। सेल साइड के लिए मार्केट ने देखिए एक्टिवेट किया तो मार्केट ने अपना फर्स्ट TARGET हिट किया, लेकिन इससे नीचे मार्केट आई नहीं तो इसके नीचे के टारगेट्स भी एक्टिवेट नहीं हुए हैं। तो मार्केट बेसिकली इन दो लेवल्स 213.3 और 208.6 तक के बीच में ही रह गई है। ठीक है, तो हमने ये बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया था कि हमें ज़्यादा बड़े टारगेट्स नहीं लेने हैं, छोटे टारगेट्स लेने हैं, क्योंकि कोई इंपॉर्टेंट डाटा हमें अफेक्ट नहीं करने वाला था। ठीक है, तो ये हमारे रीजंस रहे हैं, ये हमारा ट्रेड रहे हैं पिछले कल पे। और अब हम बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट वर्किंग डे में हमारे क्या हमें टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, तो एक बार डे के चार्ट से स्टार्ट करते हैं। डे के चार्ट पे एक ओवरव्यू लेंगे हम यहाँ पर। यहाँ पर देखिए मार्केट जो है आ, एक डाउन ट्रेंड था यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे की तरफ मार्केट गिर रही है। यहाँ से आप देखेंगे नीचे की तरफ कॉन्टिन्यूटी में गिर रही है। यहाँ से मार्केट ने ब्रेक करने की कोशिश करी है, लेकिन ब्रेक करने के बाद भी यहाँ पे देखिए एक छोटा सा अप ट्रेंड भी बनता हुआ नजर आ रहा है और लेकिन मार्केट इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रही है जो कि मार्केट ने यहाँ पे गैप डाउन ओपन किया था। ठीक है, अब हम एक बार ड्राइंग्स ऑन करते हैं। अगर यहाँ से क्लैरिटी मिलेगी तो ठीक है, अदरवाइज हम सारी ड्राइंग्स को क्लियर करके दोबारा से अपने लेवल्स को फाइंड आउट कर सकते हैं।
तो देखिए यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड चल रहा था, यहाँ से मार्केट नीचे की तरफ गिर रही थी। उसके बाद मार्केट ने एक अप ट्रेंड लिया, अप मूव लिया। यहाँ से आप देख सकते हैं मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है, ठीक है। और इसके बाद मार्केट ये जो लेवल है इसको ब्रेक नहीं कर पा रही है। इस लेवल को थोड़ा सा एक्सटेंड करेंगे हम। यहाँ पे मार्केट देखिए ब्रेक नहीं कर पा रही है, इसके ऊपर एक भी क्लोजिंग नहीं आई है। विक जरूर जा रही है लेकिन इसके ऊपर क्लोजिंग नहीं आई है, ठीक है। तो इसके ऊपर अगर हमें क्लोजिंग देखने को मिल जाएगी तो हमें बहुत अच्छा मूव अपसाइड का आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है। अदरवाइज मार्केट इस ट्रेंड लाइन को तोड़ने की पूरी पूरी कोशिश में लगी हुई है। ये ट्रेंड लाइन तब कंसीडर होगी कि टूट गई है जब मार्केट ये जो ब्लैक लाइन है 2.477 का लेवल है, इसके ऊपर हमें अच्छी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दे देगी। तो अगर ऐसा हो जाएगा तो हमें एक स्ट्रॉन्ग मूव अपसाइड का आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है। तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट ड्राइंग्स हैं, इनको आप याद रखिएगा। ये जो ब्लैक लाइंस हैं इसको हम ब्लैक कर देते हैं ताकि आपको इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। एक तो ये हमारी डाउन ट्रेंड चल रही थी, ये डाउन ट्रेंड चल रही है, ये उसी ट्रेंड के साथ साथ एक छोटा सा अप ट्रेंड बना है, साथ में एक ये रिसेसिव लेवल है जिसको मार्केट ब्रेक नहीं कर पा रही है, ठीक है। तो तीन इंपॉर्टेंट लाइन्स है हमारे पास इस टाइम पर। अब हम चलते हैं वन आवर के चार्ट पर और यहाँ पर देखते हैं कि मार्केट किस तरह से मूव कर सकती है। यहाँ पे मार्केट ने काफी स्ट्रांगली सपोर्ट लिया था, इसको एक्सटेंड करते हैं, ठीक है। ये हमने एक्सटेंड कर दिया। अभी हमें क्या करना है, हमारे पास दो इंपॉर्टेंट लाइंस हैं। एक तो जो हमने अभी एक्सटेंड किया है लेवल, ये है 2.435 का लेवल, और दूसरा लेवल है हमारा 2.423 का लेवल। इन दोनों लेवल्स में से जिस भी साइड का मूव मार्केट लेगी उस साइड का हमें ट्रेड देखने को मिल सकता है। फिर से एक बार छोटे ट्रेड्स में एंट्री लीजिएगा, ज़्यादा देर मार्केट में रुकने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि कोई स्ट्रॉन्ग डाटा नहीं आ रहा है। और इसके साथ साथ देखिए हम यहाँ पे एक लाइन और ड्रॉ करते हैं, इसको ग्रीन मार्क करते हैं हम। ये हमने क्यों मार्क करी है, देखिए यहाँ पे मार्केट ने सपोर्ट लिया था, यहाँ पे भी सपोर्ट लिया, यहाँ पे थोड़ा सा रेजिस्टेंस बना, इसको थोड़ा सा इंप्रूव कर देते हैं, ऊपर की तरफ शिफ्ट कर देते हैं, क्योंकि अगर हम यहाँ पे शिफ्ट कर रहे हैं तो हमारे पास ज़्यादा पॉइंट्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। और देखिए यहाँ पे भी थोड़ा सा मैंने इसको स्क्रॉल किया था तो मुझे यहाँ पे भी नजर आया कि यहाँ पे मार्केट ने काफ़ी घंटों तक इससे सपोर्ट लिया है, ठीक है। तो ये एक हमारे लेवल इंपॉर्टेंट रह सकता है। तो हमें क्या करना है, हमें थोड़ी सी वेट करनी है, जिस भी लेवल को मार्केट ब्रेक करेगी उस साइड का हमें ट्रेड देखने को मिलेगा। अगर 2.423 को ब्रेक कर देती है तो फर्स्ट TARGET रहेगा 2.415, नेक्स्ट TARGET रहेगी ये हमारा अप ट्रेंड। उसके बाद अगर मार्केट ऊपर की तरफ बढ़ती है और 2.435 को ब्रेक कर देती है तो 2.447 फर्स्ट TARGET रहेगा, 2.460 सेकंड TARGET रह सकता है। तो ये लेवल्स मार्क कर लीजिए आप XNGUSD में, ये आपको काफ़ी सपोर्ट कर सकते हैं।
ट्रेडिंग के लिए। अब हम बात करें तो फ्यूचर्स में किस तरह का मूव आ सकता है। देखिए फ्यूचर्स में तो वैसे भी मार्केट जो है साइडवेज ही चल रही है, ज़्यादा मूव आ नहीं पा रहा है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर हमें कुछ लेवल्स ड्रॉ करने पड़ेंगे। देखिए यहाँ पर मार्केट जो है काफ़ी स्ट्रांगली सपोर्ट लिया है पिछले कल में, मार्केट इससे नीचे क्लोजिंग नहीं दे पाई है, लेकिन यहाँ तक मार्केट मल्टीपल टाइम्स आई है। ठीक है, तो अभी हमें क्या करना है, इसको हम आ, इसको मार्क कर लेते हैं या इसी को रहने देते हैं। ये जो लेवल है हमने मार्क किया हुआ इसको ही रहने दीजिए, इसको ऐसे इंटैक्ट रखेंगे हम। सेम चीज़ है जैसा कि हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, यही एक इम्पॉर्टेंट जोन बना हुआ इस टाइम पर। ठीक है, अभी हमें यहाँ पे हम नहीं कह सकते कि मार्केट सेल साइड जाएगी कि बाई साइड जाएगी, क्योंकि एक लंबा गैप हो गया है इस ट्रेडिंग में। सैटरडे भी छुट्टी है, संडे भी छुट्टी है, ठीक है, मंडे भी काफ़ी जगह पे छुट्टी है, तो मूव आने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम लग रहे हैं यहाँ पे। तो market gap up gap down किसी भी साइड पे ओपन हो सकती है। अगर आपको गैप अप गैप डाउन जानना है तो उसके लिए आप X X N G U S D का चार्ट पहले देखिएगा। अगर X N G U S D काफ़ी ऊपर चल रहा होगा तो नेचुरल गैस भी गैप अप ओपन होगा। अगर X N G U S D काफ़ी नीचे चल रहा होगा तो नेचुरल गैस जो है फ्यूचर्स जो है वो नीचे की तरफ गैप डाउन ओपन होगा। ठीक है, तो यहाँ से भी हम क्या कर सकते हैं, देखिए अगर इस पैटर्न की बात करें तो ये तो हमें बेयरिश पैटर्न नजर आ रहा है, लेकिन गैप काफ़ी हो गया ट्रेड में, तो हम इस पैटर्न को बिल्कुल स्ट्रांगली इसको होल्ड करके नहीं कह सकते कि हाँ अब मार्केट नीचे ही जाने वाली है। ठीक है, तो अभी हमें क्या करना होगा, हमें वेट करनी होगी। अगर मार्केट हमारे जो डिसिसिव लेवल है 211.7 इसके ऊपर जाता है तो फर्स्ट TARGET रहेगा 213.3। इसके ऊपर भी अगर मार्केट क्लोजिंग दे देती है स्ट्रॉन्ग कैंडल स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम, तो हमारे को नेक्स्ट TARGET देखने को मिलेगा 215.2 का लेवल। अगर इस लेवल से नीचे क्लोजिंग देती है, देखिए अभी आप कहेंगे कि यहाँ पे क्लोजिंग ऑलरेडी दे रखी है, लेकिन ये क्लोजिंग जो है ये अभी दे रखी है, लेकिन अभी दो दिन का गैप में हमें नहीं पता कि मार्केट ओपन किधर होगी। ठीक है, ओपनिंग के ऊपर डिपेंड करेगा कि मार्केट किस तरह का मूव ले सकती है। अगर मार्केट गैप अप ओपन होती है, यहाँ पे ओपन होती है, उसके बाद हमें रेड कैंडल दे देती है, यहाँ पे क्लोजिंग हो जाती है, तो हमारे सेल साइड का ट्रेड एक्टिवेट होगा। और अगर मार्केट गैप डाउन ओपन होती है, ऊपर की तरफ बढ़ती है और यहाँ पे कहीं पे हमें क्लोजिंग दे देती है, तो यानी कि मार्केट गैप डाउन ओपन होने के बाद ग्रीन कैंडल देगा और यानी कि मार्केट अब बुलिश हो सकती है। ठीक है, तो ये हमारा फर्स्ट TARGET रहेगा 210.1, इसके नीचे क्लोजिंग आएगी तो 208.6 हमारे लेवल रह सकता है। तो ये लेवल्स आप मार्क कर लीजिए अपने चार्ट पर, ये लेवल्स हमें काफ़ी हेल्प कर सकते हैं ट्रेड्स प्लान करने में। अब इसके बाद अगर आप आ, कोई इंडिकेटर यूज़ करते हैं तो देखिए अगर इंडिकेटर्स अगर आप यहाँ पे देखेंगे बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं। अगर आप यहाँ पे नॉर्मल कोई इंडिकेटर भी टाइप करते हैं, मान लीजिए ओ बी भी आप टाइप करते हैं, ठीक है, ओबीवी में आपका ऑन बैलेंस वॉल्यूम है, लेकिन इसके साथ काफ़ी सारे यहाँ पे आप देख सकते हैं ओबीवी बहुत सारे हैं, हमें नहीं पता कि कौन सा ओबीवी हमें लगाना है। ठीक है, तो बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं और एक इंडिकेटर कभी भी आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ ट्रेड नहीं देगा, तो आपको मल्टीपल इंडिकेटर्स यूज़ करने होते हैं। लेकिन मल्टीपल इंडिकेटर्स में भी आप कौन से इंडिकेटर किसके साथ यूज़ करोगे ये भी एक प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। तो आ, हमें ऐसे इंडिकेटर्स यूज़ करने होते हैं जो हमें एक परफेक्ट ट्रेड दे सके, जो कि इसको फाइंड आउट करना थोड़ा सा मुश्किल होता है, काफ़ी सारी रिसर्च लगती है, बैक टेस्टिंग लगती है। तो उसके लिए हम ऑलरेडी आपके लिए एक स्ट्रैटेजी लेकर आए हुए हैं, फाइव ई एम ई की स्ट्रैटेजी है, या फिर आप जो क्यू क्यू ई वाली स्ट्रैटेजी है आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों ही स्ट्रैटेजीज बहुत परफेक्टली काम कर रही हैं। कुछ इंडिकेटर्स यूज़ कर रहे हैं आप, उस इंडिकेटर्स का कॉम्बिनेशन है वो, उसको आप यूज़ कीजिए। जैसे ही वो सभी इंडिकेटर्स अपनी कंडीशन को फुलफिल करते हैं आप ट्रेड में एंट्री लीजिए और परफेक्टली आपका ट्रेड जो है प्रॉफिट बुकिंग के साथ ही क्लोज होगा। ठीक है, तो आप स्ट्रैटेजी यूज़ करके देखिए और स्ट्रैटेजी पसंद आए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और हमारी वीडियोस आपको कैसे लग रही हैं ये भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट्स हम रोज़ पढ़ते हैं और हमें काफ़ी मोटिवेशन भी मिलता है। हम ऑक्यूपाइड रहते हैं, बिजी रहते हैं, बट उसके बावजूद भी कमेंट्स पढ़ने में की जो क्यूरियोसिटी है वो हमेशा बनी रहती है। तो कमेंट्स हम ज़रूर पढ़ते हैं और थैंक यू, आप लोग इतना मोटिवेट करते हैं, आप हमारी वीडियोस को पसंद कर रहे हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई है, और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप खूब सारा प्रॉफिट अर्न कीजिएगा और खूब सारी पार्टी कीजिएगा न्यू ईयर पे, और सेफ पार्टी कीजिएगा। और आई विश कि आपका जो नया साल है वो बहुत ही बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो। Okay investors, bye everybody, take care and keep on earning profits. Good night and happy new year.